नमस्कार, jalore sirohi सीट पर एक बड़ा अपडेट है कि जालोर के कांग्रेस नेता लाल सिंह राठौड़ ने बसपा का थाम, दामन थाम लिया है। बसपा से jalore sirohi लोकसभा सीट से वो अब प्रत्याशी घोषित हो गए हैं। jalore sirohi में नए अणुओं में ऊर्जा भर रही है Vaibhav Gehlot के खिलाफ, यानी कि कांग्रेस से टिकट नहीं मिलने और स्थानीय को टिकट दिए जाने की मांग को लेकर लाल सिंह राठौड़ ने कांग्रेस के खिलाफ झंडा बुलंद किया और अब बहुजन समाज पार्टी के हाथी पे सवार हो गए हैं। लाल सिंह राठौड़ कभी भाजपा में थे, फिर कांग्रेस में 6-7 साल से सक्रिय थे। आहोर विधानसभा से टिकट मांगा था 2018 में, लेकिन पार्टी ने कहा आप नए आए हैं, अभी काम कीजिए। तो 2019 में लोकसभा चुनाव के लिए उन्होंने तैयारी की और उसके बाद में उन्नीस में भी उनको टिकट नहीं देके रतन देवासी को दिया गया टिकट। और 2023 में लाल सिंह राठौड़ ने पुरजोर तरीके से तैयारी की आहोर विधानसभा क्षेत्र में और उसके बाद में भी उनको टिकट नहीं दिया गया, कास्ट फैक्टर का हवाला हुआ और यह कहा गया कि आपको लोकसभा में बतौर प्रत्याशी उतारा जाएगा। और 2024 में जब Vaibhav Gehlot को jalore sirohi में एडजस्ट करने की प्लानिंग शुरू की धर्मेंद्र राठौड़ ने, धर्मेंद्र राठौड़ याद कीजिए वही लाल डायरी वाले धर्मेंद्र राठौड़, उन्होंने जब लाल सिंह राठौड़ को jalore sirohi में जाके मिले और ये कहा ईडब्ल्यूएस को लेके एक रैली करनी है और आप प्रत्याशी हो सकते हैं तो आइए, खर्चा पानी सब हुआ। वहां पे लाल सिंह राठौड़ के दफ्तर में ही ईडब्ल्यूएस को लेके प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, बैठक हुई, तमाम चीजें। बहाना धर्मेंद्र राठौड़ का अलग था, लाल सिंह राठौड़ इस गुगली को समझ नहीं पाए और उन्हें कहा गया, उनकी अशोक गहलोत से बात करवाई गई और कहा गया कि आपका हम नाम आगे प्रपोज कर रहे हैं। और उस समय यह भी था कि अगर Vaibhav Gehlot नहीं होंगे तो फिर आपको प्रत्याशी बनाया जाएगा। और लाल सिंह राठौड़ इसी के चलते लगातार चलते रहे कांग्रेस में समर्पित भाव से। लेकिन जब कुछ दिनों पहले एक फोटो आया अशोक गहलोत के साथ में जयपुर में, धर्मेंद्र राठौड़ ने उसे ट्वीट किया और jalore sirohi के बड़े नेता बताते हुए लाल सिंह राठौड़ को जिस तरह से उल्लेखित किया धर्मेंद्र राठौड़ ने, वैसा धर्मेंद्र राठौड़ ने पहले कभी नहीं किया। मनाने की कोशिश थी, लेकिन यहां आके लाल सिंह राठौड़ को पता चला कि कांग्रेस के यही नेता यानी कि धर्मेंद्र राठौड़ और अशोक गहलोत और पुखराज पाराशर, इन लोगों ने उनका नाम ही आला कमान को नहीं भेजा है। जैसा मैं आपको विश्लेषण में पहले बताता रहा कि किस तरीके से Vaibhav Gehlot को लाना तय हुआ और जो आ, बनाया गया था आ, जिसको कहते हैं पैनल, उस पैनल में उन्हीं लोगों का नाम था जो सरेंडर कर सकते थे Vaibhav Gehlot के नाम पे। ऐसे में लाल सिंह राठौड़ अब बसपा के हो गए हैं, हाथी की सवारी करेंगे और jalore sirohi पे आज विश्लेषण करेंगे कि लाल सिंह राठौड़ के आने के बाद क्या समीकरण बनते हैं सीट पे, लोकसभा में क्या नया मामला बन रहा है jalore sirohi की सीट पे। तो jalore sirohi की सीट जो है, मैं आपको कहता रहा हूं कि अशोक गहलोत जिस भरोसे से आए, जादूगरी के लिए, उसे तय किया धर्मेंद्र राठौड़, हेम सिंह शेखावत और पुखराज पाराशर ने। तीनों ही ने कभी चुनाव नहीं जीता है। धर्मेंद्र राठौड़ लड़े, जमानत जब्त हुई बानसूर में, उसके बाद चुनाव से तौबा कर ले, टिकट मांगते रहे। धर्मेंद्र राठौड़ अलवर में टिकट मांगते रहे, धर्मेंद्र राठौड़ अजमेर में मांगते रहे, धर्मेंद्र राठौड़ और भी कई जगह टिकट मांगते रहे हैं। लेकिन वो बतौर सरकारी व्यवस्थाओं में बीज निगम के चेयरमैन अनुकंपात्मक रहे हैं। इसके अलावा वो आरटीडीसी के चेयरमैन भी रहे हैं, लेकिन अभी जो है उनको विधानसभा में टिकट नहीं दिया गया। 25 सितंबर वाली घटना कांग्रेस याद करे, खास करके पायलट खेमे के लोग उस तारीख को नहीं भूल सकते जब यहाँ व्यवस्था बदलने के लिए तत्कालीन पर्यवेक्षक मल्लिकार्जुन खड़गे और केसी वेणुगोपाल, अजय माकन आए थे और उनको बेआबरू होकर लौटना पड़ा था। तो धर्मेंद्र राठौड़ उसके सिपहसालार थे। धर्मेंद्र राठौड़, महेश जोशी, शांति धारीवाल, इनके खिलाफ पार्टी ने एक्शन लिया। महेश जोशी का टिकट कट गया, धर्मेंद्र राठौड़ को टिकट के लिए द्वार पे ही नहीं उपस्थित होने दिया गया, लेकिन अशोक गहलोत जो है लास्ट में शांति धारीवाल का टिकट करवा लाए। खैर, यह जो चीज है जयपुर की है, लेकिन ये जालोर में ऐसे फ्लोट हुई कि धर्मेंद्र राठौड़ जाते हैं, वहां के राजपूत नेताओं से मिलते हैं लाल सिंह राठौड़ के सहारे से और उन्हें ये कहते हैं वैभव गहलोत के लिए आपको एक होना होगा। क्योंकि जालोर वहां पे राजपूत डिमांड करते रहे हैं टिकट की। 2009 में जब स्थानीय प्रत्याशी राजपूतों की ओर से टिकट की डिमांड थी, गणपत सिंह सियाणा समेत तमाम नेताओं ने की थी, लेकिन टिकट जो है वो संध्या चौधरी को दिया गया, जो कि सिरोही की रहने वाली थी, जो बीजेपी ने प्रयोग 15 साल बाद यानी 2024 में किया, वो कांग्रेस ने किया था। संध्या चौधरी जो है, जिनका ज्यादा कोई एक ऐसा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस नहीं थी, ऐसे में राजपूत समाज के नेता जाके बूटा सिंह को लेके आए। बूटा सिंह जो कि बिहार के राज्यपाल रह चुके, बूटा सिंह जो देश के कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके, नंबर टू की पोजीशन में रहे, लगातार लगातार जालोर से सांसद रहे हैं, एससी आयोग के चेयरमैन रहे थे। बूटा सिंह को जालोर लाया गया। बूटा सिंह उस कांग्रेस की लहर में जब प्रदेश में अशोक गहलोत की सरकार थी, अशोक गहलोत 2.0 वाली, और उसमें कांग्रेस ने 25 में से 20 सीटें जीती थी, जो 5 सीटें गंवाई उनमें से एक किरोड़ी मीणा जीते थे निर्दलीय और चार भाजपा ने जीती थी। झालावाड़, चूरू, बीकानेर और जालोर, चारों कोनों में एक एक सीट जो है वो भाजपा को मिली थी। उस दौर में भी यहां हार हुई क्योंकि राजपूत जो है वो बूटा सिंह को लाए। बूटा सिंह निर्दलीय प्रत्याशी थे, ईवीएम में काफी बीच में नाम आया था उनका, और देवजी पटेल जो कांग्रेस खेमे से थे भाजपा में आके टिकट पाए और जीत गए। यह है जो jalore sirohi की इतिहास है। इस इतिहास पे और बात करेंगे कि बसपा जो है उसका क्या बेस बनता है jalore sirohi में। अगर राजपूत प्लस एससी एसटी वोट मिल जाते हैं तो यहां सीट निकाली जा सकती है। दूसरा, अगर हाल ही के 2023 में सांचोर का चुनाव देखें कि बसपा ने जहां पासा पलटा है, तो बसपा का हाथी इस इलाके में इतना कमजोर भी नहीं है। मसलन कि 2018 के चुनाव में आहोर और भीनमाल का परिणाम देखें कि हाथी ने हाथ को कुचल दिया था। अगर परिणाम देखें 2023 में सांचोर का, तो आहोर से भीनमाल, सांचोर, इन सीटों पे रिजल्ट प्रभावित किया है इस पार्टी ने। और लोकसभा में भी ऐसा अननोन प्रत्याशी भी अगर कोई खड़ा हुआ तो एक टक्कर के बीच में मार्जिन को प्रभावित करने वाला वोट लिया है। लाल सिंह राठौड़ उसी बीच में अपनी राह तलाश रहे हैं देश की संसद तक पहुंचने की। लाल सिंह राठौड़ ग्रेनाइट एसोसिएशन के अध्यक्ष रहे। ग्रेनाइट एसोसिएशन में जिस तरीके से ज्यादातर जो फैक्ट्रीज हैं उसमें राजपूतों की फैक्ट्रियां बहुत कम हैं, लेकिन लाल सिंह राठौड़ जो है उनको सपोर्ट है रहा पूर्व मंत्री भगराज चौधरी के बेटे जगदीश चौधरी का, कळबी समाज के बड़े नेता। अब कळबी समाज का वो धड़ा जो कि कांग्रेसी रहा है, कळबी समाज का वो धड़ा जो कि कांग्रेस में सक्रिय रहा है, आ, आ, क्योंकि जैसा मैं पहले जिक्र कर चुका कि जनसंघ और जनता पार्टी के दौर में जब यहाँ जो पूर्व राज परिवारों या पूर्व ठिकानेदारों का दबदबा रहा, उसको कम करने के लिए जो कास्ट सबसे पहले कांग्रेस में आगे आई तो उसमें प्रेमाराम चौधरी, रत्नाराम चौधरी, भगराज चौधरी जैसे नेता थे। प्रेमाराम चौधरी वैभव गहलोत को खरी खोटी सुनाते भी नजर आए, पूर्व जिलाध्यक्ष रह चुके हैं, उन्होंने पुखराज पाराशर की शिकायतें की हैं। इस बीच में ये जो चीज रही है कि यहां एक अवसर बनता है खास करके बसपा जैसी पार्टी के लिए कि एससी एसटी जिन्हें लोग अपना दोनों ही पार्टियों में से अपना वो मानते हैं कि भाई ये हमारे वोटर हैं, ऐसे में यह पार्टी एक एक डेंट अशोक गहलोत के राजनीतिक उत्तरार्ध वाले उस प्रयास में जिसमें वो अपने बेटे को देश की संसद की सीढ़ियां चढ़ाने का दूसरा और शायद एक अंतिम तो नहीं कह सकते, लेकिन साथ शायद एक आउटर सिग्नल वाला प्रयास कर रहे हैं। तो बीच का शब्द तलाश लेना ठीक है क्योंकि आचार संहिता और तमाम चीजें हैं। खैर, तो 2004 में अगर चुनाव देखें तो बसपा का प्रत्याशी यहां 25,000 से ज्यादा वोट ले गए थे दिनेश काटीवाल। प्रत्याशी को ज्यादा जानते नहीं, लेकिन उस समय पोस्टल बैलेट वाले वोट थे और यह वोट बसपा के लोकसभा में। 2019 का अगर अपन देखें, सॉरी 2009 वाला, इससे अगला चुनाव देखें जिसमें बूटा सिंह बागी होके आए थे तो त्रिकोणीय मुकाबला हुआ था। लिहाजा एससी एसटी का जो वोट बैंक है उन्हें बूटा सिंह के रूप में अपना एक बड़ा नेता मिला और वोट परसेंटेज बहुत कम हुआ था। अगर बूटा सिंह के पक्ष में, यानी कि उन्हें लाने वाले लोग, यानी उसी वर्ग के लोग भी अगर बाहर निकलते तो वो सीट बूटा सिंह जीत सकते थे, ऐसा वहां एक परसेप्शन चलता है। कांग्रेस के प्रत्याशी जो है संध्या चौधरी और बूटा सिंह के बीच में ज्यादा अंतर तो नहीं रहा, लेकिन मार्जिनल जो वोट थे उस समय गंगा सिंह काठाड़ी यानी राजपूत नेता समाजवादी पार्टी से खड़े हुए थे, दस हजार के आसपास वोट ले गए थे वो, नौ हजार के आसपास। मगाराम वहां खड़े हुए थे एक और प्रत्याशी जो कि वोट लाए 9300 और यही दिनेश काटीवाल जो 2004 में बसपा से खड़े आए थे वो 3500 के आसपास वोट लाए। मतलब दिनेश काटीवाल के खुद के जो वोट थे वो 3500 के आसपास थे। तो उस दौर में जब वोटों की संख्या आज से जस्ट आधी थी, तो इन वोट्स को तो बसपा का यहां एक बेस नजर आता है। बेस इस वजह से नजर आता है, जैसे मैं बात कर रहा हूं कि एससी एसटी की जो आबादी है वो 36% के आसपास है और पिछला जो चुनाव हुआ है उसमें रेवदर और आ, आ, ये जो सीट रही है आपकी पिंडवाड़ा, यहां भारत आदिवासी पार्टी यानी कि तीसरे धड़े ने वोट प्रभावित किया। अब भारत आदिवासी पार्टी कांग्रेस के साथ गठबंधन कर लेती है तो उन लोगों को जो अनुसूचित जाति जनजाति की बसपा वाली या इस ब्लू वाली विचारधारा के पक्ष में हैं, उस विचारधारा के हिमायती है या उस विचारधारा को आगे लेके जाने वाले लोग हैं, उन्हें एक विकल्प उपलब्ध होता है लाल सिंह राठौड़ के रूप में, यानी कि बसपा के प्रत्याशी के रूप में। क्योंकि भारत आदिवासी पार्टी कर, क्योंकि दोनों ही सीटों पर इस पार्टी के प्रत्याशी ने बेहतर परफॉर्म किया है और दोनों ही सीटों पर रिजल्ट बदल गया। मसलन कि वहां चुनाव समाराम गरासिया हार रहे थे, लेकिन भारत आदिवासी पार्टी ने उस बेल्ट में परफॉर्म किया जहां कांग्रेस का प्रभाव था, और रेवदर में उस बेल्ट में परफॉर्म किया जहां भाजपा का प्रभाव था, मतलब कि आबू रोड वाला इलाका। अगर वो भूला वालोरिया वाले बेल्ट में करते तो अलग थोड़ा एक रिजल्ट रहता। तो यह एक सीधी सी गणित नजर आती है कि तीसरे विकल्प की ओर वो लोग जो कि कांग्रेस मूल के लोग हैं, और इस बात पे यानी कि 2014 में कांग्रेस के प्रत्याशी के वोट इतने गिरे जिनका नाम उदयलाल आंजना था कि बाहरी प्रत्याशी को क्यों लाया गया, इस बात पे गिरे। और वो कळबी समाज के लोग जो कांग्रेस में अपनी राह तलाश रहे हैं लेकिन Vaibhav Gehlot को पसंद नहीं कर रहे, बाहरी होने के नाते अगर उनकी पसंद नहीं है Vaibhav Gehlot तो फिर वो लाल सिंह राठौड़ की ओर जा सकते हैं। क्योंकि लाल सिंह राठौड़ के टिकट लाने का जो प्रोसेस रहा है वो एक सामाजिक मीटिंग जो कि सीड वोट बैंक अपने ही समाज का होता है, उन्होंने एक सोशल मीटिंग की अपने समाज के नेताओं की, सभी लोगों को बुलाया और ये कहा कि अगर स्थानीय को नहीं मिला, उन्होंने भूमिया राजपूत समाज जो कि बड़ा वोट बैंक है उनके प्रत्याशी ओम सिंह चांद्राई के लिए कहा कि अगर ओम सिंह चांद्राई को टिकट मिला तो वो नहीं लड़ेंगे, स्थानीय को मिला तो नहीं लड़ेंगे, अगर कोई भी बाहरी आया, उनका इशारा सीधी तौर पे Vaibhav Gehlot की ओर था, तो वो अपनी बात पे कायम रहे हैं और उन्होंने ताल ठोक दी है jalore sirohi सीट से। अब अशोक गहलोत की मुश्किलें निश्चित तौर पर बढ़ेगी। अशोक गहलोत जो कि अभी साउथ के दौरे पे हैं अपने बेटे Vaibhav Gehlot के साथ में, jalore sirohi लोकसभा के प्रत्याशी के साथ में, और रतन देवासी उनकी सदारत कर रहे हैं, उनके साथ चल रहे हैं। रतन देवासी पिछले बार के प्रत्याशी हैं, खासा अच्छा चुनाव लड़ा था। देवासी समाज को भी यह लगता है कि उनके प्रत्याशी को एकमात्र टिकट कांग्रेस ने दिया और इस बार इसलिए कट गया कि पूर्व सीएम के बेटे यहां चुनाव लड़ने आ रहे हैं। तो एक वोट बैंक उधर भी फ्लोट हो सकता है। रिलीजियस या मठों वाला जो मामला रहता है उसमें भी कई चीजें हो सकती है। तो आ, मैं आपको कह चुका कि आहोर का 2018 में पंकज मीणा जब एक बड़े वोट बैंक ले गए तो इस सिंबल को लोग जानते हैं। यह सिंबल लोगों के सबकॉन्शियस माइंड में कहीं ना कहीं है। अब प्रत्याशी ऐसा आता है जिसके पास उसकी कास्ट का सीड बैंक, वोट बैंक है और साथ ही बसपा की विचारधारा उसमें मिलती है, तो फिर एक बड़ा डेंट कांग्रेस की तरफ नजर आता है, क्योंकि भाजपा खेल रही है मूल ओबीसी के वोट बैंक पे। मूल ओबीसी को जो अब तक टिकटें दी है वो पाली की टिकट दी है पीपी चौधरी जो सीरवी समाज से आते हैं, jalore sirohi की दी है जो कि जनवा चौधरी हैं, जो कि पटे कळबी जो हैं, जो राजा राम महाराज को मानते हैं। तो यह एक बनता है कि एससी प्लस राजपूत का एक गठबंधन जिस तरीके से दूसरी जगह पे बाड़ी सीट धौलपुर पे हुआ, जिसमें एससी प्लस गुजर हो गया इस बार, उससे पहले गिरिराज मलिंगा के टाइम में हुआ, या राजेंद्र गुढ़ा जैसा उदयपुर वाटी में प्रयोग करते रहे, या मनोज न्यांगली जिस तरीके से प्रयोग करते रहे सादुलपुर में दो बार विधायक बन गए, राजेंद्र गुढ़ा दो बार विधायक बन गए बसपा से। तो यह एक सेटअप अगर यहां हो जाता है तो मारवाड़ की राजनीति में एक नई तरह के समीकरण खड़े होंगे। और जैसा मैं बता चुका कि मुस्लिम प्रत्याशी, मुस्लिम समाज से आने वाले प्रत्याशी सांचौर में जब खड़े हुए तो उन्होंने कांग्रेस के सुखराम बिश्नोई को चुनाव हरवा दिया। इससे पहले सवाराम पटेल 2018 में बसपा के कारण हार गए, पंकज मीणा के कारण। इससे पहले इसके इसी दौरान समरजीत सिंह चुनाव हार गए भीनमाल का, बसपा ही के कारण। तो सभी जगह सिंबल की उपलब्धता है। लाल सिंह राठौड़ जो है वो क्या चाल चलते हैं, क्योंकि कांग्रेस और भाजपा इन दोनों में से अगर वोट किसी के टूट रहे हैं बसपा के कारण और राजपूत समाज के कारण, तो वो बड़ा डेंट कांग्रेस की ओर नजर आ सकता है। चूंकि राजपूत भाजपा को भी वोट करते हैं खुले तौर पे, लेकिन इस बार कांग्रेस की तरफ राजपूतों का झुकाव, क्योंकि पूरे rajasthan में अगर कोई राजपूत कांग्रेस से विधायक बना तो वो जालोर जिले से ही बना, समरजीत सिंह। उसके अलावा पूरे rajasthan में कोई भी राजपूत कांग्रेस से नहीं जीता। तो इस इलाके में बसपा ने भी बड़ा सोच समझ के बड़े तरीके से यह टिकट डिसाइड किया है। हालांकि बसपा में टिकट डिसाइड करने की स्टाइल है, वजह दूसरी है। तो यह सारा जो है सीधे तौर पे नजर आता है कि बसपा पिछली बार भीनमाल में दस हजार वोट ले गई, बाईस हजार वोट, बाईस हजार चार सौ छियानवे वोट इस बार सांचौर में चले गए। तो यह जो है ना 19 वाला, ये जो आप क्योंकि 19 में बसपा चुनाव नहीं लड़ी थी वहां पे, लेकिन फिर भी तीसरे नंबर पे एक ठीक ठाक वोट ले गए, बट 19 और 14 का चुनाव सीधा सपाट था, ऐसे में उसका कोई आकलन बनता नहीं है। तो यह सारी चीज जो है कि वहां लाल सिंह राठौड़ के खड़े होने से क्या होता है कि भाजपा का नुकसान है या कांग्रेस का नुकसान है, यह बड़ी चीज है। लेकिन लाल सिंह राठौड़ ने इस चुनावी समीकरण को मजेदार और माहौल वाला तो बना दिया है। अब आपको क्या लगता है कि लाल सिंह राठौड़ के बसपा से प्रत्याशी बनने पर क्या फर्क पड़ेगा jalore sirohi की सीट पे, उस सीट पे जहां पूर्व सीएम अपने बेटे को विधानसभा लोकसभा पहुंचाना चाहते हैं। Vaibhav Gehlot पे आ रही है आरोप है कि वो बाहरी हैं, हालांकि एक सोशल मीडिया मैसेज चल रहा है कि वो साहब मूलतः यहीं के थे कुछ सौ सालों पहले, तमाम चीज़ें हैं। लेकिन lumbaram choudhary जो बीजेपी ये कह रही है कि आम कार्यकर्ता, सीधे सरल सहज, राम मंदिर वाला मुद्दा, तमाम चीज़ें, इसके बीच में आप क्या देखते हैं कि jalore sirohi में क्या मुकाबला त्रिकोणीय होगा? तमाम चीज़ें आप हमें लिखें और बताएं कैसी लगी आपको रिपोर्ट, और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद।